ये मीटिंग जरूरी क्यों है? त्थी सांक इाक scientists workshop में लोगों को पचाना, ये किया थे साथ गी नोधाना, पुलिगे ही नियु नियू बचाना, या धिए पुल्स का कैम लिगवार कुछा ज похожड़ा है this meeting is a continuation an audio process that was started in Patna few weeks ago I think it's important that we put up a united stand against everything that is going wrong in this country, particularly the way in which the constitution is being eroded, the way in which the secular fabric of this country is being undermined and all sensible parties need to come together and unite in opposition to this. I think it is important because Mr. Narendra Modi got a chance to rule the country for the last 10 years and he has made a complete mess of almost every sector in the country. He has created so much of hatred amongst the people, the economy is in shambles, there is so much of inflation, there is so much of unemployment in all sectors. So now I think it's a time that people of this country want to get rid of him. So everyone needs to come together and I think this is a good meeting, this is a fruitful meeting and it's a constant of constructive decision. We will take it, all the agenda is very fruitful, let us discuss it today and if the outcome is come, outcome today what we discussed, after that the outcome may be the good for the people of this country. This meeting is important because we want to save India as we know what India is and I think India is under tremendous assault today multi-dimensional and the country has to be saved in order to change it for the better. अगे देश को एक मजबूत विकल्प चाहिए, आज हम लोग विपक्ष में हैं, लेकिन जो विपक्षी पार्टी हैं उसमें इतना अनुभवी नेता हैं, अगर आज हम तै करें, साथ में काम करें, जनता के मुद्दों को साथ लेकर चलें, जनता के बीच जाएं, संघर्ष करें, कोई कारण नहीं के 2024 में एक पल्टी मिलेगी और एक अच्छी सरकार, जो जन्सयोगी कारे करें, समविधान को मानें, देश के सबसे गरीब और कमजोर वर्गों को मुख्यधार में लाने के लिए काम करें, ऐसी सरकार हमें मिल सकते हैं, जिस तरह से एक के बाद एक जो हमारी समविधानिक संस्थाएं हैं, उनको घेरा जा रहा है, नौ साल देश की जनता नेक सरकार को भरपूर ताकत देखे देखा, भहुमत के सरकार है, वो इंडिया को रियमेजन कर रहे हैं, न्यू इंडिया का के व्यक्ति को, कहीं मुसल्मान को, कहीं आदिवासी को घेर के मारा जाता है, और अन्याय सेने के बाद भी पीडितों को न्याय नी मिल रहा है, तो इसलिए जरूरी है कि एक डेमोक्रेटिक सरकार जो देश के समयधानिक मूलियों को मानती हो और उन्ही को आगे बढ़ाने क के लिए, देश को मजबूत करने के लिए कारे करें, देश की रक्षानीती को कमजोर किया गया, देश की अर्थ विवस्ता चर्मारा चुकी है, देश में जो कमेरा वर्ग है, जो किसान वर्ग है, जो मजदूर वर्ग है, आज उनके जीवन में धोजून की रोटी उनको मिल मिलना इज्जत और सम्मान मिलना उनका भवश्य उज्वल होना कितना दुश्वार उनके लिए हो चुका है तो उन्हीं के लिए हम लोग काम करते हैं आज एक समन्वे बनेगा चर्चाएं होंगी और इससे रास्ता निकलेगा जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं जिस तरह हमारे Constitution को उसके साथ कहलवाद हो रहा हमारीकिज के साथ खिलवाद हो रहा हमारी diversity जो हमारे मुल्क की ताकत है जो गांदी के मुल्क की ताकत है तो है सब कॉमलयमेट किया जा रहा है। इसलिए सब पार्टी को इकठा होके the idea of India has to be saved A हम सब लोग एक साथ इसलिया हैं क्योंकि देश के लोगतंत्र, देश के संधधान, देश की जो भाइचारा है, जो टाइवर्सिटी है इस देश की, उसको बचाने के लिए हम लोग सब लोग एक जो ठोगे हैं, और जिस तरह से संधधानिक संस्थाओं पर दुरिप्योग करा जा रहा है, जिसके साथे देश के संपत्यों को बेचा जा रहा है, चाहे किसान हो, चाहे युवा हो, चाही महंगाई हो, इन सहरे जो असल मुद्धे हैं, इन पर बात ना करके, जो जहर की बाते जो है, जो नाकों से चलती है, उसकी बात की जानी है, इसलिए हम सब लोग जो बुदी किसा देखसा, जो.